सारे नों साच्छी अकाल स्वागत है तोड़ा संदीप सिंग क्लासिज देवेच आज दिस वीडियो देवेच अपना पंजाबी पेडागोजी दे जड़े प्रीविएस कोशिंस ने इंपोर्टन कोशिंस ने आप हो करांगे जिमें कि आपा कल पार्ट वन देवेच आपा काफी कोशिंस कवर किते सी तो आज दे इस पार्ट देवेच जो की है जी पार्ट सेकेंड इदे वेच भी आपा काफी कोशिंस जड़े कवर करने जड़े कोशिच करांगे ते ये लास् प्रेशेट कर देऊं पर लाइक नहीं कर दे तो लाइक शेर जरूर करें बैल आइकन भी जरूर प्रेस करें ते ताकि आन्वाड ये वीडियो जड़ी जान कर ये तानू सब तो पहला मिल सकें तो पहुंड वीडियो दी शुरुआत करते हैं पहला कोशन है जी कि सिख्यारती चे पढ़न दी समझ बनाओं ली सब तो वधिया तरीका हुंदा है उन्हानू शब्द कोश्टों ओक्खे शब्दां दी अर्थलब बन ली आखना उन्हानू चुपचा पढ़न अते ते गे सवाल ना दी उत्तर देन ली आखना उन्हानू प पढ़न ली कहना सुझड़ा यदा सई जवाब है जो ऑप्शन नंबर बी है कि उन्हानू चुपचाप पढ़न अते दित्ते गे सवाल ना दी उत्तर देन ली आखना ठाकि उन्हान दी पढ़न दी समझ वेडिया उन्हों बनाओं ली यही जड़ा तरीका सब तो बेस्ट ह ठीक है जी सोखला कोशन देख दिया नी अधि आपकली पाशा दी जमात वीच वेडियार थिया दी दिल चस्बी बिनाए रखन वास्ते सब तो कारगर रण नीती होनी चाही दी है कि काले फटे दी बहुत ज्यादा वर्तों करना ठीक है जी जादवी संबह हुए विचार व अबर थर्ड विशे नूना दिया जीवन स्तित्या नाण सबंदत करना इस वापै नाण ले इद्धर वड़ी साइड़ते भी दिखिए ने कोशन कि जमात वेच व्यक्तिकत पिनता होन दे कारण पाशा सिख्या कंप्यूटर दारित बद होनी चाही दी है साधारन समाजिक अंतर अनुशासनी सिख्या होनी चाही दी है अधे आपक नूँ प्रमाणक पाशा दे प्रयोग दे जोर देना चाही दा है या बे जोर विद्यारतिया नूँ वाक वाक पड़ावना चाही दा है सो जड़े दा सही जवावे जी ऑप्शन नमबर सेकिंड की साधारन समाजि एक अंतर अनुशासनी जड़ी सिख्या वनी चाही दी है चाही है। उच्ची पढ़ना, चुप चाप पढ़ना, रुक रुक के पढ़ना या विस्थार वीच पढ़ना सुज़ए था सही अंसर है उप्षन नमबर सेकिंड चुप चाप पढ़ना अगला देखें है इना विचो मूल रूप वेच केड़ा पाठ उच्ची उच्ची पढ़ना चाहिदा है स्वै जीवनी कहाणी सफर नामा जा फिर लेक सुझड़ा सई जवाब है option number second है जी कहाणी बोल लिखत जरूरी है सिख्यारती दी सुनन दी योगता परखन लई सिख्यारती दी याँ शाबदिक पुला लबन लई सिख्यारती दी लिखन गती परखन लई याँ सिख्यारती दी लिखाई सुधार रण लई सो जड़े दा सही जवाविज अप्शन नमबर वान की सिख्यार्ती दी सुनन दी योगता पर खण लए ठीक है जी सो वागणा कोशन देख दिया पाचा सहित सिख्या दा मुख उधेश विध्यार्तियां दी पाचा योगतामा दा विकास करना विद्यार्थियां विच सहितिक कौशला दा विकास करना या उपरोक्त दो में ठीक है जहां पाढ़ पुस्तक दे पाठा हूं चंगी तरह याद करना सो जड़ा अप्शन अबर थर्ड बिल्कुल सही है जो उपर लिए दोनों अप्शना जड़ियां बिल्कुल सही ने सिख्यार्थियां दिया गल्तियां लेके दिया आपक दी की प्रतिकरिया होनी चाहिदी है कि उननों नीजी तोरते विवरन देना सही रूप बारिदस ना सदारन रूप विच ही गलती ठीक करना या विद्यार्थी यदा ना लए बीना जमात विच विचार वटांदरा करना सो जड़े दा फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल सही है कि अगर कोई बच्चा गलती भी करदा है ता टीचर दी जिम्मेवारी है कि उदा ना लए बीना इस तरीके ना समझाया जावे ताकि सारे उन्हों समझ आजवे ते उस जिस बच्चे को गलती होई है उदा ना भी जड़ा है या सारे समझे ना आवे तेगला कोशन कि पाशण थे लेखन विचसके ला बुणियादी फर्क हैं लिखती पाचा दी सुचेत होके निग्रानीं ने अन्याजा सब्सकांऑ ER ना चाक ने जा सका लेकिन कि बोली जानवाली पाशा कुदरती तौरते ज्यादा हस्थाई है पाशा प्राप्तिय ते पाशा सिख्या वेच मुखंतर की है पाशा प्राप्ति ते पाशा सिख्या मेच मुखंतर की है कि पाशा दी जटिलता दा शब्दा वाका दे अर्थ दा सहजता थे सुबाविकता था जहां पाशा ही समगरी था सो जड़ा थर्ड ओप्शन बिल्कुल सही है जी सहजता थे सुबाविकता था जड़ा है फरक है ठीक है जी कि पाशा दी जड़ी प्रापती और बड़ी सहजता ना होनी चाहिए ठीक है पाशा सिख्ञा या इदि वेची के सुबाविक तानी चाहीदी ए ठीक है जी तो केसी पाशा जड़ी है सुबाविक जड़ी है तोरती जल्दी सिख़दें ठीक है जी अगला कोशन है जी पाशा दी प्रयोग्शाला दा प्रमुक रूप पेच इस्तमाल किसले हुंदा है सदारन तरीके नल सिख्यार्थी दी पाशा दा विकास करन ली पाशा पाथा नूँ असान ते दिल्चस्प पनाऊंदी है सिख्यार्थी नूँ अपनी गलतियां लबन ते ठीक करन लेच मदत एला क्केशन देख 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 जी पाठ पुस्ता का महत्तापूर्ण हन क्योंकि ये महत्तपूर्ण तथा दा संकलन ही हन क्योंकि ये विद्यार्थियन अपने आले दवाले दी पड़ चोल दा उसर प्रदान कर दिया हन क्योंकि ये कविता कहानी दे माद्यम राही मनोरंजन कर दिया हन यहां क्योंकि यह प्रिख्या दी दिरिष्टी तो महत्पूरण है सो सेक्टर्ड ओप्शन जड़ी बिल्कुल सही है ठीक है जी क्योंकि यह विद्यार्थियान अपने आले दुवाले दी पड़ चोल दा अफसर पर दान कर दिया है ठीक है जी पाशा दे विज्ञान नू की क्या जन्द है जी शहली विज्ञान तो नी विज्ञान पाशा विज्ञान या शावदी ज्ञान सो पाशा दे विज्ञान नू क्या जन्द है जी पाशा विज्ञान ठीक है जी सोला कोशन है जी उप पाशा जाती पाशा मिली जूली ते अशुद पाशामा हन कुदर्थी तोर ते वक्री पाशा विच उपलब्दियां चल रही हन पाशा तो कट बहुत चोटियां जातियां विच बोलियां जानवालियां विहार वजो समान परमाप रखन वालियां सभी आप्शन है जी आप्शन नमबर फोर्थ के वेहार वज्जों समान परमाप रखनवालियां कविता वार्तक ते नाटक नू उच जमाता वीच पड़ा होंदा मूल मनुरत की है ठीक है जी केबल सहितिक सिधा अवानाल जान पशान करवोना जड़ा मुख मंतव है विद्यार्थियां नू वदिया लिखक बना उना जा सहित दी परमपरा निब उना या सहितिक सम्वेधन शीलता नू जड़ा वदा उना सो फोर्थ आप्शन जड़ा बिल्कुल सही है सहितिक सम्वेधन शीलता नू वदा उना ठीक है जी सोगला कुश्चन देख दें कि पाशा नू सांदर दे तौर दे वर्तन दारत है प्रभाव पाउंड ले जुबानी रूप दा परियोग प्रभाव पाउंड ले पाशा दे लिखत रूप दा परियोग पाशा नू जीवन दिया वक्रिया स्थितिया वेच वर्तना या पाशा नू सुकूल दे विशे समझन लई वर्तना C option जड़ा बिल्कुल सही है कि पाशा नू जीवन दियां वकरियां स्थेधियां वेच वर्तना किसे कविता नू पड़ा उंदे समें तुझी किस नुकते ते सब तो जादा जोर दे वोगे कविता विचा एकठिन शब्दां दे अर्थां दे आप कविता दे व्याक्या करन वेच ठीक हावपा आवनल कविता पाट ते या कविता दे रचन दे जीवन ब्रतां दे C option सही है जी ठीक हावपा आवनल कविता पाट ते तीजी जमात देदे आपका ने पाट पुस्तक विच्चों अपने सिख्यार्थियां ले कहाणी पड़ी ओ अगले चर्ण वेच सिख्यार्थियां नू की पुछेगी कहाणी विचली सिख्या बारे कटिन शब्दां ते निशान लगाओ कहाणी दा तात्त सार्गी सी या वाचन सिख्या वेच द्यापक बच्चे नूँ की सखाऊंदा है लिखना पढ़ना चित्रवेखन ते समझना या तु निया धा ज्यान तेक है सो जड़े दा सही अंसरेरी ओप्शन नमबर से वाचन करना मतलब पढ़ना हुंदा है ठीक है जी बच्चे दी मौलिकता ते सहजता रचना शक्ती नूँ सामने लिया उनदा अध्यापक दा जतन पाशा सिख्या दी डैश हुंदी है जरूरत मजबूरी पैल या चनौती सो पैल हुंदी है मौलिकता ते सहजता जड़ी रचना शक्ती नूँ सामने लिया उनदा जड़ा जतन है ठीक है जी पहल हों दिये सत्वंजा कुश्चन है जी पाच्छा सिख्या विच कौशला दी सिखलाई लेकिस्च सुदार होना चाहिए बोलन निपुनता कौशला दी सिखलाई पर करेया दोरान तरूटियां ते दोशां दा निवारन सुनन पढ़न दोश यां लिक्त सु ल गांदी जी अपने कामा आप कर दे सान हेंट दिती के सूची विच्छों कि तुसी अपने कारविच केड़े केड़े काम कर दे हो जमात चार दे बच्चेयां लेइस सवाला की उदेशें कि उपाठ दे दारते अपने कमा दी सूची बनोन उस सवाल दा जवाब देन समय सुझड़े दा सई अंसरी दी ऑप्शन नमबर थर्ड क्यों पाठ नो अपने रोजानना अनुबवाना जोड़न। पाशा दे अपक होन दे नाते हीट लेक्यां विचो केडा विचार तो अडे अनुसार सब तो महत पूर्ण है। पाशा दा पाठ करम समय सर पूरा करना, पाशा दी जमात नियमित रूप च लेना, विद्यार्थियां दे अंका विच सुदार करना च मद्द करना या विपिन संदर्बा च पाशा दे प्रियोगले विद्यार्थियां नुँ अवसर परदान करना। इस दा आर्थे है कि प्रात्मिक सतर दे बच्चियां दे अकरावाल बिल्कुल त्यान ना दो, बच्चियां नु लिखन लई नाक हो, बच्चियां दे लिखत प्रगटा होते त्यान दो या बच्चियां दी वाक सरंचना दे त्यान दो, सो जड़ा थर्ड ओप्शन सही है कि बच्चियां दे लिख्त प्रगटा होते ते आंदो ठीक है जी अगला कोशन कि पाशा सिखन चे वापरण वालिया गलतिया पाशा सिखन दा कुदरती पड़ा हन विद्यारतिया दी असफलता मानू दर्साउं दीया हन यहां पाट पुस्तक दी असफलता नू दर्साउं दियान या दियापक दी असफलता नू दर्साउं दियान जड़े दा आंसर है जी पहला बिल्कुल सही है ठीक है कि पाशा जड़ी सिखन दर्डा कुदरती पड़ाया पंजाबी पाशा सिखन से खौण वेच होण वालियां गल्तियां सुब आविखन इनानों सकती नाल नहीं लेना चाहिदा अधे अपक दे अधे अपन ते सवाल कड़ा कर दी है या बच्चियां अधे खराब पाशिक चुगर्देनों दसती है पहला ऑप्शन सही है जी या गल्तियां होनियां सुब आविखन इनानों बहुत जैदा सकती ना नहीं लेना चाहिदा मीना कई वारी कई शब्द नों ठीक लेक दिया थे कई वारी गलत इस दा की कारण हो सकता है द्रुस्त शब्द जोड़ा गया ना होना लापरवाही वरतनी पाशा सिख्या दी गल्त वीदी या परोक्त चो कोई नहीं परोक्त शब्द पाशा दे आपकूंड दे ना ते तुसी विग्यान ते हिसाब दे पाठा नुवी सा एक समगरी दे रूप पेच इस्तमाल कर दे हो इसब प्रमुक्खदार हिसाब दे पाठा पाशा से खौंड दे हन विग्यान दे पाठा पाशा से खौंड दे हन सारी पढ़ाई विच पाशा जहां सारे सलेबस विच पाशा थर्ड आप्शन से है कि सारी पड़ाई वेच पाशा जड़ी है ठीक है जब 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 जड़ा बिल्कुल सही है कि बच्चिया नूँ नदी गालक कहन ते सुनन दा जड़ा मौका देता जावे ठीक है जी कि सोगे जाल दिया जमात दी बहुत पाशाई स्थिति जमात दी बहुत पाशाई स्थिति है सिख्या प्रक्रिया विच रुकावट पैदा कर दी है एक साधन दे रूप वर्ति जाज सकती है जमात दानुशाशन पंग कर सकती है या विद्यारतिया विच कार वित पैदा कर सकती है सो सेकंड ओप्शन जड़ा सई है ये साधारण साधन दे रूप विच वर्ति जा सकती है ठीक है जी पाठ पुस्त का विच चितर हुने चाई दे हन चाई देन है क्योंकि पाठ पुस्त का विच चितर देन दी पुरानी परंपरा है चितर पाठ टी शोब्बा वदा दिनदा है विचचे नूँ चितर चंगे लगती हैं चितर अमूरत पावा नू मूरती मान कर देऊं सो D'e option भिलकुल सही है कि अमूरत पावा नू मूरती मान घड़े है कर देने ठीक है जी सो अध्यापक नूँ अध्यापक नू पाशा सिखलाई दे सामे केड़ी गलते बल देना चाहिए दाए पाशा दी किताब, पाशा प्रीखन, पाशा इस्तमाल करन ली मौके या कारदे काम वेचे वान सुवन ता सो थर्ड ओप्शन सही है कि पाशा इस्तमाल करन ली मौके पाशा बीच तुरूटियां किस वाल संकेत कर दियान पाशा दा इस्तमाल करन वाले विद्यार्थे दी कम जोरी अध्यापक दी गलत वी दी सिखन दी वीदी दा एक पड़ा जाँ पाशा दी जमात दे प्रभावहीन प्रभावहीन महाल सो जड़े यह दा सही अंसर है जो ऑप्शन नमबर थर्ड है ठीक है जी कि सिखन दी वीदी दा एक पड़ा वी या जी गलतियां दा होना वी ठीक है जी पाशा सबंदी तुरूटियां दे निवारन लई केड़ी पर करिया सहाइक से दोंदी है सिख्यक अगवाई उपचार आत्मक सिख्या सिख्यक निर्देश या निदानात्मक कारज सो सैकिंड ओप्शन जड़ा बिलकुल सही है पाशा आई कोशल दा सुबाविक क्राम वाच्चन मोखिक सुनना या लिखना मोखिक लिखना सुनना वाच्चन सुनना मोखिक वाच्चन लिखना या मोखिक वाच्चन सुनना ते लिखना पहला सोनना एंड लिखना होंदा है ठीक है जी सो थर्ड ऑप्शन जड़ा बिल्कुल सही जवाब है अगला कोशन है जी किसे व्यक्ती वलों बोल दे अते लिख दे हुए किसे व्यक्ती वलों बोल दे अते लिख दे हुए सेजे ही वर्ते जानवाले शब्दानू की किया जानदा है क्रियाशील शब्दावली अ क्रियाशील प्रतक शब्दावली या अ प्रतक सो क्रियाशील शब्दावली जड़ा आंसर सही है एट लिक्या विचो केडा टांग से क्यारती दे पडन कौशल नू सोधारण ले सब तो बेतर है उननों आखाते चुनती प्रपूर कारज देना उननों उची उची पडन ले आखना विपिन प्रकार दी पडन समगरी प्रदान करना या उननों एक को पाठ वारवार पडन ले आखना सो थर्ड ओप्शन सही है जी विबिन प्रकार दी पणन समगरी जड़ाया उनानू प्रदान करना पाशा वीच जानचन दा उदेश नहीं है बच्चे दी पलाईले गल्तियां दी ही पशान करना पाशा सिखन सकाउन दी प्रकेरयनू वधी अबनोन बच्चियां दे पाशा वीचास माता पिता दे आपकान दसना या पाशा सिखन दे संद अरब वेच हर बच्चे दी खास जरूरत दी पशान करना पाशा दा जाचक दा उदेश नहीं है ठीक है जी तो नहीं पुच्चिया से इसलिए अपना जड़ा है पहली आप्शन जड़ी अपनी सही है ठीक है जी पाशा सिख्या दी मुलांकड विदी दा प्रमुख दोश केड़ा है प्रमप्रागत विदी पाशा ग्यान परखना है पर पाशा कौशल नहीं विज्ञान अकता दी काट या उपरोक्त सारे जड़ा है मुलांकड विदी दा जड़ा है साधी पाशा सिख्या दी मुलांकड विदी दा जड़ा दोश है ठीक है जी तिन्ने पॉइंट लिखन कौशन दी सिखलाई विच शामल नहीं हुन्दा विज्या व्याकरणिक तौर ते सही वाका दी वर्तो बोलन लेई जिना तु नियादी असी वर्तो कर देयाऊनानू निपूरत निरुपत करण वाले चिना आते प्रतीकानू कागज ते लिखना उसे प्रकरयानू अपनावना जिड़ी असी पड़न दे कौशना ले अपनावन दे हां या अपने विचारानू सही टंग नाल अपविक्त अभिव्यक्त करण लेई उपयुक्त शब्दा आते उपवाका दा प्रयोग करना सो थर्ड आप्शन जड़ा अपना बेलकुल सही है ठेके उसे प्रकारनू अपनावना जिड़ी असी पड़न दे कौशना ले अपनावन दे हां देखो जी एक कौशन है जी हर कीरत किताब जो एक विशा पाड़ रहा है अते विद्यार्थियानू उही विशा अपने शब्दा वेचे वर्नन करना ले कहनदा है हर कीरत दवाराईना वेचे केड़े कोशना दा विकास नहीं किता जा रहा सुनना लिखना ते बोध होना सुनना लिखना समझना सुनना बोलना पढ़ना ते लिखना या बोलना सुनना ते बोध होना सो जड़े दा सई अंसर है आप्शन नमबर थर्ड है जी सुनना बोलना पढ़ना ते लिखना ठीक है जी सो अग्गे चाल दें जी बच्चेयां दी पाशा सिखन दी समर्था किस तरह परखी जान दी है मुलांकन बीदीनाल प्रैक्टिकल मोकिक प्रकर्या या लिखती यहां अंसर जातड़ मुलांकन बीदीनाल जडा जड़ाया उना दी समर्था जड़ी vampires जान दी है ठीक है जी सो अगला कोशन देख दिया जी बच्चयानों अखर रचना सखाऊन लई ही इट लिख्या जो केडी विदी सही है लिखे अखर उते कलम चलाओना बोल लिखत विदी वेक लिखत विदी जाएना जो कोई नहीं सो लिखे अकरां उते कलम चलोना जड़ा बिलकुल सही है अगला कोशन नहीं जी कविता दी केडी सिख्या विदी छोटे बच्चेया ले उत्तम मननी जान दी है शबदार्थ विदी गीत ते नाट विदी प्रशन उत्तर विदी या व्याक्या विदी गीत ते नाट विदी ठीका जी ये इंपोर्टन कोशन है ठीका जी देखो वीज भी आया सिएगा है अग्ये चाल दी की पाशा दी समा वेशी जमात वेच आडियो वीडियो समगरी दा परियोग करना चाहिदा है जो के समय वेच केड़ी पाशा सिकलाई दी विदी अपनाई जा रही है Classroom अदे आपन, समुहिक अदे आपन, व्यक्तिकत यां कुदर्ती वातावरन So Classroom अदे आपन जड़ाए बिल्कुल सही जवाब है Lingua Phonic जानतरे जिसराई बच्चिया नूँ शुद लिखत सिखाई जान दी है आम पाशा सुनाई जान दी है, शुद पाशा सुनाई जान दी है, जाइना चो कोई भी नहीं So third option बिल्कुल सही जी Lingua Phonic दे नाल, शुद पाशा जड़ी है बच्चिया नूँ सुनाई जान दी है पाशा सिख्या पंजाबी वेच अदे आपक नूँ देखन सुनन ते सहाइक साधन दी वर्तो दी चोन केड़े अदा आर्थे करनी चाही दी है देखन सुनन साधन दा कोई विद्धे को मुल होना चाही दा है देखन सुनन उपकरन पाठतिया लोड़ा दिया नू कूल होवे देखन सुनन साधन असली वस्तु दी सची ठीक ते असली बदल हनू पेश करे या उपरोकत सारे ये तिने चीज़ जड़ी है होनिया जरूरी ने अजो के समय सब तो महतपूरन साधन केड़ा है जी कंप्यूटर इंटर्व्यू पार्ट पुस्तका या ब्लैक बोर्ड सो बिना कोई शकते जी कंप्यूटर जड़ा है महतपूरन साधन है आज दे टाइम दा पंजाबी पाचा दी सिख्या दे सहाएक साधना विच्चो जादू दी लाल टैन अते एपिडाइस को पदा आधनिक रूप वड़ा साधन केड़ा है ओवरहेड प्रोजेक्टर टेलिवीजन कंप्यूटर या कोई भी नहीं सो जड़ा है यादा सही आंसर है जी एह है उप चारेक सिख्या एक तीरज ते लगण वड़ा कारज है क्योंकि पाचा सबंदी सारे दोश एक दाम नहीं सुदारे जा सकते तेजी करनल बच्चा उलजण दा शिकार हो जानदा है तेजी करनल बच्चे चिड़ चिड़ सुबादे हो जानदे हन तेजी करनल बच्चे वेच हीन पावना पैदा हो जाना दी है ठीक है जी सुझड़ा है पहले ता सही आंसर है जी ऑप्शन नमबर फर्स्ट है कि पाशास बंदी सारे दोश एकदम नहीं सुधारे जा सकते अगला देखते हैं जी उपचार आत्मिक सिख्या तो पहला बच्चे दोश जा तुरूटियां दी जाँच कि में किती जा सकती है प्रिख्या लेके नरीखन करके यां तक्षीशी प्रिख्यामा दोवारा यां प्रोक्त विचो कोई नहीं तो थर्ड आप्शन सही है जी डाइगनॉस्टिक प्रिख्यामा दोवारा आसी बच्चे दी जड़ी तुरूटियां दी जड़ी जाँच कर सकते प्रिख्यामा दोवारा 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 देखेड़ी कौशला विच पेंदी है पड़न नाल सबंदित शुदियां लई व्याकरना सबंदित शुदियां लई वाका नाल सबंदित शुदियां लई उपरोकत सारियां किसमादियां शुदियां लई फोर्थ आप्शन जड़ा बिल्कुल सही है पेजिद गविद योप चारीक सिख्या देंड समया है कि अ आपक नों चाहिद है कि ऊ बच्चे नों तैयार करें श्रीरिक तो और यह उप मान सिख्या है उप रूक तो कोई ने उप ए तो नहीं श्रीरिक तो चाहिद है अदे आपकनू जड़ा चाहिदा है ठीक है जी तो उपचारिक सिख्या दा अर्थ है कमजोर विद्यार्थियां दे आपन लिखन दे दोशानू दूर करन दी पर करया बच्चे नू सिहत मंद बना होना छुटी तो पिछो कमजोर बच्चे नू पड़ा होना या उपरोकत सार है जड़ा तो जड़ा ता सही आंसर है उप्चे नू फरस्ट है जी कि बच्चे नू जोर विद्यार्थियां दे आपन लिखन दे दोशानू दूर करन दी पर करया अध्यापक नू चाहिए जै कि बच्चे दी पाशा सबंदी दोशानू अरामब बिच समझ के ही दूर करे बच्चे दे बालग होनते दूर करे बच्चे उपरी छाड़ते वे जहां सजा दे डारनाल ठीक करे तक्षीशी सिख्या ले निरीखन परीखन इंटरव्यू आ दी तो बिना केड़ी आदूने किसम दी वीदी अपनाई जान दी है निरीखन वीदी आपसी गालबात प्रिख्यामा या यांतरिक उपकरन वीदी जड़ी है अजकल जड़ी है आदूने किसम दी जड़ी वीदी अपनाई जान दी है ठीक है जी ओकेड़ी नमी वीदी है जिस बचे स्वेय अदियान दवार आपने पाशा सबंदी तुरूटियान दूर कार सकते हैं नरीखन वीदी क्रियातमक अनुसंदा आन वीदी या अब क्रमित अधियान वीदी या उपरोक्त विचो कोई नहीं तो थर्ड ओप्शन जड़ी बिल्कुल सही है अब क्रमित अधियान वीदी थीक है जी तो अगला कोशन है जी बच्चे दे पाशा सबंदी अंदुरूणी मुलांकन लई केड़े मुलांकन साधना दिवर्तों किती जान दी है कारदा काम रोजाना काम कारदा काम ते रोजाना कारज बच्चे दा समुच्चा वेवहार ठीक है जी तो जड़ा एस कोशन दा जड़ा सही जवाब है ओ है जी ओप्शन नमबर थर्ड कारदा काम ते रोजाना कारज ठीक है जी क्योंकि अंद्रूनी मुलांकन लेकेड़े मुलांकन साधना जी किती सो करदा काम ते रोजानना जीड़े कारा जा ठीक है सोगला कोशन देख दें जी क्रियात्मक अनुसंदा आनुपचारिक सिख्या वेच सहायता करदा है एस द्वारा दे आपन वेचे औरण वालियां समस्यामा दा विज्यानिक टांगनाला दे आन किता जान्दा है ते फिर हाल लब्या जान्दा है जो तो बच्चे कोई क्रिया कर रहे हूंता हूना दे पाशा दोश नोट किते जान्दे हन बच्चे आप पकते बच्चे स्कूल तो बाहर रहनों संदा आन करन जान्दे हन या बच्चे आप एक दूसरे दे पाशा दोश लब दे हन दे उन्होंनों दूर कर दे हन सो पहला उप्शन जड़ा बिल्कुल सही है कि अधियान में चौनवालिया समस्यामाँ दा विग्यानक टंगनल अधियान किता जानदा है ते फिर हल प्या जानदा है ठीक है जी? क्योंकि पहला अधियान होंदा है फिर ही असी हल कर देन लिखन दी सुन्दरता बोध जी में चांद अलंकार शैलिया दी दा मुलांकन के में हो सकता है लिखती प्रिख्या द्वारा वस्तु निष्ट प्रिख्यामा द्वारा निबंदा आत्मक प्रिख्या द्वारा या वस्तु निष्ट अते निबंदा आत्मक प्रिख्यामा द्वारा फोर्थ ओप्शन जड़ा बिल्कुल सही है जी अगला कोशन देख दिया है जी वाच्ण वेच लिखन वेच उचारण वेच उपरोप्त सारे कोषणा वेच विद्यार्थी दे व्याक्रण क ग्यान दे मुलांकर ले केडि वीदी दिवर्तों किती जान दी है वस्तोनिश्ट वी दी व्याकरण देवडे प्रशना ले निम्द आतमक प्रशन वी दी छोटे प्रशना ले लगू उतरातमक प्रशन वी दी यह उपरोक्त सारे उपचार आतमक सिख्या पाशा सिख्या दियां केडियां तुरूटियां नू दूर कर दी है जो की अध्यापपक नोट नहीं करता यहां साधी सदारन प्रिक्या प्रनाली तो बाहर दिया वस्तुआ हान बच्चे तो सहट सुभाई हो जान दिया हान यहां माप्या दी नजर नहीं पेंदी सुझड़ाईदा सही अंसर उप्शन नमबर सेकंड साधी सदारन प्रिक्या प्रनाली तो बाहर दिया वस्तुआ सुलेख दी जाँच केड़ी पाशा प्रिक्या विदी द्वारा हुंदी है बोल लिखत मौकिक प्रिक्या वाचन प्रिक्या यहां इना चो कोई नहीं सुझड़ाईदा सही अंसर वाची बोल लिखित विद्यार्थिया दी बोध स्मर्था दे मुलांकल लई केड़े मुलांक executing साधना दी वर्थों करनी चाही दी है लिखती प्रिक्या मौकिक दे वस्तुणिष्ट प्रिक्या निबंदात्मक त यहां परोक्त चो कोई नहीं सो मोखिक ते जड़ी है वस्तु निष्ट ठीक है जी एदा जड़ा है वो प्रियोग जड़ा है कि इतना जानता है ठीक है जी सो अगला कोशन है जी कि पाशा विच शबदावली ज्यान दी प्रिख्या लई केड़ी मुलांकन विधी दी वर्तों होनी चाहिए ठीक है जी जड़ा है जी जड़ा है जी ओप्षिन नमबर 4 मोखिक ते वस्तु निष्ट प्रिख्या विधी ठीक है जी सो अगला कोशन देख दिया जी पाशा दे सुनन बोलन उचाहरन ते पड़न कोशला दी जांचले मुलांकन दी केड़ी विधी वर्ती जान दी है वस्तुनिष्ट प्रिख्या विदी, मौकिक प्रिख्या विदी, निबंदात्मक प्रिख्या विदी या उपरोक्त सारी विदी या सो जड़ा यहाँ सई अंसर है ओ है जी option number second मौकिक जड़ी है मौकिक प्रिख्या विदी ठीक है जी अगला कोशन देख दियां जी पाशा वाचन दी प्रिख्या विच की शामिल होना चाहिदा है लिखती कोशल उचित गती नाल शुद वाचन सुनन ते समझन कोशल या उपरोकत सारे कोशल सो जड़ा यहाँ सई अंसर option number second ठीक है जी उचित गती दे नाल शुद वाचन सो अगला कोशन देख दियां जी 28 अधि आपका जमात बेच पड़ान तो पहला एक को दारण दिन दी है ते फिर विशलेशन नाल नियम करवों दी है ठीक है जी बिलकुल इह important question है most ठीक है इस वेदा सई अंसरे आगमन विदी मतलब जदो असी की गार्दिया व्याकरण पड़ान वेले आसी जी में कलवी गल कीती से की कई बर question ने आया है ठीक है कि जदो असी जड़ा है उदार ना तो असी कते जानने है जी rules वल जानने है ठीक है जी आगमन विदी अगला question देख दिया है जी 20th question कि पाशा मुलांकरण दी प्रच्रित विदी दी मुख तरूटी है कि ओ वस्तुनिष्ट नहीं विज्यानिक नहीं पाशा ग्यान तक परकती है पर पाशा कोशला दी परक नहीं कर दी उपरोक तो भी चों कोई नहीं ठीक है जी सोगला question देख दिया है सफल उपचार आत्मक सिखलाई लेई जिरूरी है उपचारक सिखन समगरी दी उपलब दी पाशा आई नीमा दी जानकारी बच्चयां दे माँ प्योदा सही योग जां समस्यां दे कारणा दी सही पहचान सो जड़े दा सही आंसर है ओ है जी option नमबर फोर्थ समस्या दे कारणा दी जड़ी सही पशान जड़ी होनी बड़ी जरूरी है सो अगला question है जी कि पाशा विच वस्तु निष्ट प्रिख्यामा कोई लाब नहीं सो जड़े दा सही आंसर है जी आप्शन नमबर फोर्थ ठीकरी वस्तु निष्ट प्रिख्यामा द्वारा बच्चे वेच वाचन शक्ती विक्सित हुन दी है चंगे बुलारे देगुण होंदे हन चंगे नेता देगुण होंदे हन पैदा हुंदे हन या उप्रोक्त कोई नहीं तो जड़या ब आईदा सही अंसर है, विप्रोक तो विचो वत्चे सी अंसर है कोई भी नहीं ठेका जी निबंद आत्मक प्रिख्यामा विचो बच्चे ते वेच्चे जड़ा है इनने तिनना उप्षिना जड़ा है इनने जो कोई भी जड़ा है बच्चे ते वेच्च जड़ा है उदे वेच्च गुर्ण जड़ा हो नहीं होता है ठीक है जी प्रिख्या पूरी तरह प्रमानिक नहीं होंदी है क्योंकि इस विश्वास योग नहीं हन इस नल विद्यार्थियां दिमाग ते बुरा सर्पेंद है या उप्रोक्त सारे सुचड़ा यह दा विद्यार्थिया उप्रोक्त सारे ठीक है इस स्यवास नल विद्यार्थियां दिमाग ते बुर्चिजा नय॥ा 9 अच्छी वाच्न योग साल、 लिख्त नहीं और विच्छार प्रगट न्य॥ा किसा बुचला प्रगटकर शीश्वास नले 11 जी 24 दा ओ है जी ऑप्शन नमबर थर्ड सो एदा अंसर है जी फोर्थ है ठीक है जी उच्छी देखो वाचन होंदा पढ़न वे ले ले हैं ना सो जड़ा निबंदातमक प्रिख्या होंदे वे लिखते पाशा वे ले वीचार प्रकटकरना पॉकता है उदा जड़ा है विकास होंदा है लिखती प्रिख्यामा द्वारा पाशा दे केड़े कोश्णा दा मुलांकन हुन्दा है सुनन ते समझन कोश्णा दा उचारन कोश्णा दा पाशा दे तात ते साहित दे वाख वाख रूपां दा या उप्रोक्त सारे कोश्णा दा मुलांकन ते प्रिख्या कोई अंतर नहीं मुलांकन प्रिख्या तो विदेरे व्यापक ते विशाल है ठीक है जी सो जड़ा अगला कोशन है जी देख देयां थर्टी कोशन है जी शुद्ध शब्दान दे ज्यान लेई सुदा आरात्म कदे एन रेमीडियल टीचिंग दी सब तो पहली मांग किया जी कि सिख्यार्तियानों शुद्ध शब्द लिखन लेई वारवार किया जावे कठिन शब्दान लेई बोल लिखतो होवे पड़ाई वीच विशलेशन ते सिख्ण वीच अंतराल पाया जावे या अकरा ते शब्दान दी बनावट बारे सिख्यार्तियानों जड़ायों दस्या जावे कि विशलेशन ते सिख्ण दी अंतराल गैप जड़ा पाया जावे ठीक है जी अगला कोशन देख देख दिया जी राजीव दी जमात वीच एक बच्चा कदी कदी पंजाबी बोल दे समय अपनी उडिया बोली दे शब्दान परियोग करन लगता है रजीव नो की करना चाहिदा है बच्चे नो डाट के कि उसने उडिया शब्द क्यों बोली जा क्यों परियोग की था बच्चेन उडिया शब्दा दे समान आर्थ वाले पंजाबी विचद से उडिया शब्दा दीता पंजाबी पाशा दे शब्द प्रियोग कर दे होना नू दोहराई या बच्चेन दासवारी सही वाग दोहरान लेकाई तो जड़ा कती तो जड़ा आंसर है जो अप्शन अबर थर्ड है कि उड़िया दे उड़िया शब्दां दी था पंजाबी पाशा दे शब्द प्रियोग कर दे है उना नू जड़ायो दोहराए ठीक है जी? सो बत्ती माँ कोशन है जी कि पंजाबी पाशा बारे समझाओं दे हुए तो उसी सब तो वद महत्तव किसे नू दाऊंगे बच्चेया द्वारा इस्तमाल किते गे अलंकारिक पाशा नू छंदा दे महावरया खाना दे प्रियोगा नू बच्चेया दे सुबा आते सहर पाश परियोग नू तो आज दिस वीडियो दाजी लास्ट कोशन है जी प्रिद्यार्थियां दियां पाशा सबंदी तुरूटियां दूर करन लई पंजाबी यह आपन दी केड़ी उपचारी वीदी दी वर्तों किते जान दी है गुट उपचार व्यक्तिकत उपचार समुहिक उपचार यह उपरोगत सारे सो जड़ाइदा सई अंसर है ओ है जी उप्शन नमबर टी उपरोगत सारे ठीक है जी पाशास बंदी जड़ी तुरूटियां दूर करन लई जड़ी है इतिन्य वीदियां दी जड़ा है लोड पेंदी है तो यह दा प्रियोग जड़ा किता ज चुके हैं ठीक है जी कल पार्ट वन देवेच ते आज पार्ट टू देवेच सो मिन उमीद है कि तानू पंजाबी पेड़ा कोजी देवेच एक ओवर्विव जा मिल जाएगा कि किस तरह दे कोशन जड़े पुछे जानते ने ठीक है जी सो आज दी वीडियो देवेच एन